Doctor Babasaheb Ambedkar open university.
नमस्कार विद्यार्थी मित्रों, मैं doctor Akhilesh Kumar Upadhyay, assistant professor doctor Baba Saheb Ambedkar open university, department journalism and mass communication, Chaitanya studio में आप सभी विद्यार्थी मित्रों का हार्दिक स्वागत एवं खूब खूब अभिनंदन करता हूं। विद्यार्थी मित्रों, आज MJMC जो हमारा सेकेंड पेपर है उसमें हम फोर्थ यूनिट में आपसे बातचीत करेंगे, जो हमारा सेकेंड पेपर है understanding media mass communication and journalism. इस पेपर में जो यूनिट फोर हमारा है, कम्युनिकेशन के जो सैद्धांतिकी पक्ष हैं उसमें हम कैसे अपने को एलेबोरेट करें, कैसे अपने खुद को अपने को एनहेंस करें, कैसे आगे बढ़ें, इसकी क्या ऑब्जेक्टिविटी है, किस तरीके से अब एक अच्छा कम्युनिकेटर बन करके अपने लाइफ में कैसे आप आगे बढ़ सकते हैं, इसमें हम आपसे चर्चा करेंगे। तो आइए हम चलते हैं अपने फोर्थ यूनिट में और इसकी ऑब्जेक्टिविटी से लेकर के आप इस यूनिट को जब पढ़ पाएंगे, जब आप समझेंगे, वीडियो लेक्चर सुनेंगे और जब इसके रिटर्न फॉर्म में जो आपके पास ई एस एल एम है या फिर पी डी एफ डाउनलोड करके जो बुक्स आपको अवेलेबल हो पाएगी या हुई होगी, उसके द्वारा आप कैसे अपने आप कैसे एनहेंस करें, कैसे आपको ग्रूम करें, इसमें हम इस पर सैद्धांतिक चर्चा करेंगे। तो आइए चलते हैं सीधे अपने यूनिट की तरफ। विद्यार्थी मित्रों, जैसा कि मैंने आपको बताया कि जो हमारा जो आज है कि किस तरीके से हम इसमें हम आगे बढ़ेंगे, कैसे करेंगे, तो पहला जो हम पाएंगे कि understanding the differences between mass media and mass communications. कैसे MASS MEDIA और मास कम्युनिकेशन को हम कैसे समझेंगे, कैसे एक दूसरे के पर्याय हैं और कैसे हम इसके थ्रू हम आगे बढ़ सकते हैं। और हम मार्शल मैकलुहान के थियरी को, उनके कॉन्सेप्ट को भी समझेंगे इस यूनिट में, और अपने आप को कैसे जो एक वेरियस कम्युनिकेशन और वेरियस मतलब विभिन्न तरीकों के माध्यम से, तमाम तकनीकी माध्यम से जो नए नए मीडिया के आयाम हैं उसमें आप कैसे अपने आप को पाएंगे और कैसे देख पाएंगे, इसमें हम चर्चा करेंगे आपसे। और हम ये भी देखेंगे आगे कि जब आप ये हमारा यूनिट समाप्त होगा तब अपने आप को कैसे क्या ग्रूम कर पाएंगे, तब अपने आप को देखेंगे किस तरीके से मीडिया और कम्युनिकेशन में क्या बारीकियां हैं बेसिकली।
MASS MEDIA के क्या चरित्र हैं, किस तरीके से इसके व्यवहारिक पक्ष और सैद्धांतिक पक्ष किस तरीके से हैं, मार्शल मैकलुहान की थियरी और उसके फ्रेजेज क्या संदर्भ कहते हैं, जो हम संदेश माध्यम का कार समझते हैं कि किस तरीके से संदेश मा, माध्यमी संदेश है, किस तरीके से बनता है और उसके बारीकियों को आप समझ पाएंगे। और तमाम फॉर्म जैसे कि आपने यहाँ पे आ, मैंने नोटिफाई किया है कि जैसे कि newspaper, radio, television, internet, social media, web media और आ, अब इसके माध्यम से क्या क्या बदलाव आप आए हैं, कैसे फिर इसका आप आगे और इसके आयाम किस तरीके से डेवलप हो रहे हैं उसको भी आप आसानी से समझ पाएंगे। अगर हम इसकी सैद्धांतिकी पक्ष पर अगर बात करें तो कि अगर हम कोई बात करता है कि what is difference between MASS MEDIA and mass communications, तो इस इस टर्म के बारे में जब हम सोचते हैं तो सिमिलरली हमें समझते हैं कि this is the both of, बोले कि दोनों एक दूसरे के पर्याय हैं, या मतलब ये कह सकते हैं कि दोनों एक ही जैसे लगते हैं, लेकिन बेसिक इसमें थोड़ा सा अंतर है कि आप देखेंगे कि डिफरेंसेस जो इसकी करेक्टरिस्टिक्स है, ऐसे तो समझ में आएगा कि MASS MEDIA और मास कम्युनिकेशन दोनों मासेस की बात कर रहे हैं, लेकिन एक कम्युनिकेशंस की बात कर रहा है, एक मीडिया की बात कर रहा है, तो कैसे दोनों के करेक्टरिस्टिक्स में क्या डिफरेंसेस है, किस तरीके से थोड़ी सी कॉम्प्लेक्स है, आ, उसको अब समझना पड़ेगा। और डेफिनेटली अगर हम कहें कि मास कम्युनिकेशन जो हम कम्युनिकेट एक दूसरे से करते हैं विदाउट मीडिया के, MASS MEDIA के वह पॉसिबल नहीं है, वो कहीं एग्जिस्ट ही नहीं कर पाएगा आज के वर्तमान परिप्रेक्ष्य में। अगर हम बात करें कि you can not survive, you can not expect, you can not exist exist without MASS MEDIA, तो मास कम्युनिकेशन एग्जिस्ट ही कहीं नहीं कर पाएगा। ये सिंपल सी बात है कि एक एक तो कम्युनिकेशन जो आप स्थापित करना चाह रहे हैं, लेकिन कहाँ स्थापित करना चाह रहे हैं, किस जगह करना चाह रहे हैं और आपको ऑडियंस क्या है, तो किस किसके थ्रू करना चाहेंगे, तो ये पॉसिबल हो पाएगा ओनली एंड ओनली एकमात्र उसका जो होगा वो MASS MEDIA, media के चैनल के थ्रू, उसके प्लेटफॉर्म के थ्रू ही वह पॉसिबल हो पाएगा, इसके अलावा वह पॉसिबल नहीं होगा। अब इसमें हम समझें कि क्या है, मतलब MASS MEDIA क्या एक्चुअली किस तरीके से हम इसको समझें कि अगर हम देखें कि MASS MEDIA as a subject तरीके से हम देखें कि अगर स्टूडेंट के तरीके से हम समझें कि कंटिन्यू जो प्रोसेस हमारी चलती है कम्युनिकेशन की, एज ए हम जब इंटरपर्सनल कम्युनिकेशंस करते हैं, इंट्रापर्सनल कम्युनिकेशन करते हैं, तो एक लिमिटेड हमारा जो है आयाम होता है, एक बहुत सीमित हम जो संचार स्थापित कर पाते हैं। लेकिन जैसे उसमें मीडिया शामिल हो जाता है, जैसे उसमें तकनीक शामिल हो जाती है, जैसे उसमें तमाम आयाम शामिल हो जाते हैं, इसके कम्युनिकेशन जो आप स्थापित करते हैं, जो संचार आप स्थापित करते हैं एक दूसरे से, कनेक्टिविटी जो आप स्थापित करते हैं एक दूसरे से, या एक जो आप ऑडियंस जो आप तय किया है आपने, तो उसमें क्या होता है कि निश्चित रूप से उसका जो इन्फ्लुएंस होता है, जो उसकी ग्रोथ होती है, निश्चित रूप से बहुत आगे बढ़ जाती है। तो इसको आपको समझना पड़ेगा कि कम्युनिकेशन तो ठीक है, कम्युनिकेशन का एक जो प्रोसेस है वो कंटिन्यूस चलता आ रहा है। ऐसा नहीं कि कम्युनिकेशन हम आज स्थापित कर रहे हैं, कम्युनिकेशन की बात हम अभी कर रहे हैं। कम्युनिकेशन यानी संचार जिस व्यक्ति का जिस काल में जिस समय में अच्छा रहा है, निश्चित रूप से आज हम उसको पढ़ रहे हैं। चाहे हम अरिस्टोटल की बात करें, चाहे हम प्लेटो की बात करें, चाहे सोक्रेट्स की बात करें, चाहे कार्ल मार्क्स की हम बात करें, चाहे गांधी की बात करें, विवेकानंद जी की बात करें, पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी की बात करें, बी आर अंबेडकर की बात करें, जितने भी कम्युनिकेटर थे, जो भी थे, एक संचार उनका एक अच्छा था, या फिर जिन्होंने मतलब अच्छे से उसको एक आयाम दिया, प्लेटफॉर्म के थ्रू उसने बनाए मीडिया के सहारे या फिर जो भी माध्यम था, निश्चित रूप से उस काल और परिस्थिति में बेहतर रहा। निश्चित रूप से जब बेहतर रहा तभी हम आज उनको एक एज एग्जाम्पल के तौर पे, एक एज उदाहरणार्थ के तौर पे हम पढ़ पाते हैं और समझ पाते हैं। तो ये आ, समझना पड़ेगा कि क्या है और मास कम्युनिकेशंस क्या है और MASS MEDIA क्या। MASS MEDIA क्या एक्चुअली प्लेटफॉर्म है, जो कि प्लेटफॉर्म के थ्रू आप एक गो थ्रू करके जाते हैं, कम्युनिकेशन आप आ, मीडिया के थ्रू स्थापित करते हैं, मासेस को आ, एक दोनों के बीच में जो कोरिलेशन सहसंबंध स्थापित करते हैं, आपस में एक कनेक्टिविटी जो होती है जोड़ते हैं, वो कैसे कर पाते हैं, वो MASS MEDIA के थ्रू आप कर पाते हैं। तो मास कम्युनिकेशन जो करते हैं, मासेस को जो आप कम्युनिकेट करना चाह रहे हैं वो किसके थ्रू कर रहे हैं, तो यहाँ भी MASS MEDIA है। तो MASS MEDIA मतलब मीडिया के थ्रू मास को आप कम्युनिकेट कर पा रहे हैं। This is the basic differences between MASS MEDIA and mass communications. अगर हम uh, उसमें अगर हम और थोड़ा सा uh, बातचीत करें कि कैसे और इसको थोड़ा सा सरलीकरण करें, तो सरलीकरण के लिए हम देखेंगे कि कम्युनिकेशंस का जो हमारा चैनल है, जैसे कि हम स्थापित मासेस को करना चाह रहे हैं, which channel through we have the, we have communicate to others, we will communicate to others, which channels. तो which channels we will communicate, we will communicate to different channels such as radio, news channels, entertainment channels, educational, promotional, क्योंकि डिफरेंस टाइप के ऑडियंस हैं। अब अलॉट ऑफ वैरायटीज है, मतलब एक, एक कह लें कि मतलब बहुत सारे लोग हैं, सबके एक अलग तरीके की सोच है, एक अलग तरीके का इंटरेस्ट है। तो जो उस इंटरेस्ट के थ्रू जो आप कम्युनिकेशन स्थापित करना चाह रहे हैं, एंटरटेनमेंट स्थापित करना चाहते हैं या फिर कुछ न्यूज, न्यूज करना चाह रहे हैं, तो इन इन माध्यम के थ्रू या इसके थ्रू आप जो है कम्युनिकेशन स्थापित आप कर पाते हैं। तो this is the basic differences between MASS MEDIA and mass communication.
ये आपको बेसिक समझना पड़ेगा कि कैसे आप किस चैनल के थ्रू आप स्थापित कर पाते हैं, तभी चीज़ें हो पाएंगी। अदरवाइज अगर आप नहीं इसको समझा पाते हैं या आप इसको नहीं बता पाते हैं तो निश्चित रूप से कहीं ना कहीं कम्युनिकेशन गैप होगा या लैकनेस होगी। इस तरीके की चीज़ें आपको देखने को मिलती हैं। यहाँ पे आ, हमने एक आपको बताने और समझाने के लिए एक चैनल्स के दिए कि यहाँ पे आप सोशल मीडिया का भी मैसेज का देख रहे हैं, इमेजेज बने हुए हैं, यहाँ पे टीवी का भी बना, तो जो इमेजेज है एक क्या एक दूसरे से कनेक्ट हुए हैं। तो जो कनेक्टिविटी है, जोड़ने का जो काम क्या करता है, जो मासेस को जोड़ने का काम करता है क्या मीडिया करता है। मीडिया में कोई पर्टिकुलर प्लेटफॉर्म नहीं है, उसमें चैनल्स हैं, सैटेलाइट्स हैं, वेब मीडिया है, सोशल मीडिया है, ब्रॉडकास्टिंग है, रेडियो है, आ, आ, तमाम जो एफएम आजकल आ गए हैं वो भी हैं मार्केट में। तो एक जो जिस तरीके का ऑडियंस है, जो आपका श्रोता जिस प्रकार का है, उस तरीके के उस समय पे सपोज आप अगर आ, कोई आ, सूचना या कोई एंटरटेनमेंट या कोई न्यूज आप डिस्प्ले प्ले करते हैं through the radio, through the television, तो निश्चित रूप से उसका जो परिणाम होगा, जो उसका एक तरीके से डेवलपमेंट होगा, बहुत सकारात्मक होगा। तो आ, समझने की यह है कि जो आप मास कम्युनिकेशन स्थापित करना चाह रहे हैं, किसी के आ, मतलब एक ऑडियंस के थ्रू करना चाह रहे हैं, तो किस प्लेटफॉर्म के जरिए। लेकिन अगर अब इसमें हम बात करते हैं इंट्रा और इंट्रो की, अगर हम बात करें इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन जब हम बात करते हैं, जब खुद से हम आपस में बातचीत करते हैं, एक दूसरे से बात करते हैं, या हम एग्जाम्पल के तौर पे ले लें कि आप कम्युनिकेशन किसी और से स्थापित कर रहे हैं, टेलीफोनिक बातचीत आप कर रहे हैं, तो निश्चित रूप से जो कन्वर्सेशन आप कन्वर्सेशन आपका चल रहा है किस जिस व्यक्ति के साथ, एक आ, आ, आपस का चल रहा है, इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन चल रहा है, तो उस तरीके का जो कम्युनिकेशन है जिस चैनल के थ्रू करना, वो मासेस नहीं है। आपको बहुत बेसिक समझना कि जब मासेस को आप डिलीवर करेंगे कोई चीज़, तो निश्चित रूप से किसी न किसी मीडिया का जब आप यूज करते हैं, गो थ्रू होकर के जाते हैं, तो उसके जो परिणाम होंगे सकारात्मक तौर से, जैसे कि आप इलेक्शंस में तमाम आप देख पा रहे हैं कि किस तरीके से जो लीडर्स कंट्रीज में, किसी भी कंट्रीज में, चाहे भारत हो या फिर हम अमेरिका की बात कर लें, फिर जो कनाडा की बात कर लें, जर्मनी की बात करें, ऑस्ट्रेलिया की बात करें, तो निश्चित रूप से कहीं ना कहीं मीडिया का उपयोग करते हैं। मीडिया से आपको यूज टू होना पड़ता है। जब तक आप मीडिया के यूज टू नहीं होंगे तो निश्चित रूप से आप मासेस से कनेक्ट उस तरीके से नहीं हो पाएंगे जैसा कि आप होना चाह रहे हैं। तो एक हम बोले कि एक जो सकारात्मक हमारा जो पॉजिटिवनेस जो हमारा है, जो पॉजिटिविटी जो हमारी है जनता के प्रति जो हम बताना चाह रहे हैं, जो हम दिखाना चाह रहे हैं, वो मीडिया के थ्रू ही हम अच्छे एक मासेस तक हम हमारी रीच हो पाती है, हम उसके पास पहुंच पाते हैं।
उसी तरीके की अगर हम बात करें कि एक जो हम इंफॉर्मेशन जो मैंने आपसे बताया कि हम जो डिलीवर कर रहे हैं, जो हम इंटरनेट के थ्रू हम डिलीवर कर रहे हैं, वही बात यहाँ पे भी मेंशन की गई है कि हम जब इंफॉर्मेशन करें या फिर न्यूज करें, फिर मैसेज करें, तो मासेस को जब हम करते हैं, जो प्लेटफॉर्म्स का यूज करके हम करते हैं, तो निश्चित रूप से उसके आयाम दूसरे होते हैं। लेकिन अगर हम एक इस चीज़ को ऐसे समझें कि MASS MEDIA का एक जो प्लेटफॉर्म है, कोई न्यूज़पेपर है, या केवल उसका जो प्रिंट मीडिया है या टेलीविज़न है, तो ऐसा बिल्कुल नहीं। इसके तमाम आयाम ऐसे ब्रॉडबैंड है, इंटरनेट है, वेबसाइट है, जो कि मैंने अभी पिछले स्लाइड में आपको बातचीत की कि तमाम इसके ऐसे टेक्नोलॉजी दिन पर दिन जो टेक्नोलॉजी आ रही है, नए टेक्नोलॉजी का जो चयन जिस तरीके से इस आधुनिक आधुनिकरण में हो पा रहा है, तो एक नए तरीके का कनेक्शन, नए तरीके का, का आपको देखने को मिल पा रहा है पॉजिटिवनेस, उसके थ्रू आप जो है संचार स्थापित कर पाते हैं। तो आपको आ, कोई एक डिपेंडेंसी जो है हमारी कभी की होती थी कि प्रिंट मीडिया पे डिपेंडेंसी हुआ करती थी। किसी समय जब प्रिंट मीडिया आया तो उसकी काफ़ी हद तक डिपेंडेंसी होती थी। पहले पहले मंथली वीकली आया, फिर मंथली जो पेपर मैगजीन आते थे, फिर क्वार्टरली मैगजीन आते थे, तो वो जो फिर उसके बाद जो डेली न्यूज़पेपर आना शुरू हुआ तो उसके ऊपर डिपेंडेंसी हद तक बहुत ज़्यादा थी। जो पढ़ा लिखा तबका था, जैसे जैसे लिटरेसी बढ़ती गई, तो लिटरेसी जैसे जैसे बढ़ी, साक्षरता जैसे जैसे बढ़ी, लोगों में जागरूकता हुई कि यहाँ पे क्या है, यहाँ पे क्या हुआ, अच्छा इस देश में कैसे हुआ, किसी के खेल में जब आया खेल को शामिल किया गया, एंटरटेनमेंट चैनल को शामिल किया गया, न्यूज़ के इतर भी इसका प्रभाव बढ़ा। तो डिपेंडेंसी जब प्रिंट से हलक हट जब ब्रॉडकास्टिंग आई, जब रेडियो आया, तो उससे हट करके दूसरे तरीके का टेस्ट लोगों में बदला। फिर टेलीविजन आया तो एक टे, टेस्ट दूसरे तरीके का हो गया। फिर जब इंटरनेट आया तो फिर दूसरा। अभी जो सिचुएशन मोबाइल जो गैजेट्स हमारे पास है, जो पाम टॉप की हम बात करते हैं कि हर हाथों में पाम है, जो पाम है, हथेली है हमारी है, उसमें एक टॉप है, मतलब एक जो गैजेट्स है, मोबाइल है, आप देख पा रहे हैं। टेलीविज़न का भी उस तरीके का, अगर हम यूथ की बात करें कि टेलीविज़न कितना यूथ देखता तो नहीं देखता, उसको ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि जो पाम टॉप है इजीली अवेलेबल है एवरीवेयर। वह इवन की सोने जा रहा तब कुछ कर रहा तब अब जहाँ भी जा रहा ड्राइविंग कर रहा तब भी कहीं ना कहीं रुक करके उसका यूज कर पा रहा। टेलीविज़न के लिए पर्टिकुलर प्लेस होना जरूरी है, इत्मीनान से बैठना जरूरी है, तब उसको आप देख पाएँगे। मोबाइल तो जहाँ साथ जा रहा है उसको कैरी करता हुआ साथ साथ अपने साथ उसको कैरी करके लेके जा रहा। तो निश्चित रूप से जब पाम टॉप आया, हाथों में जब मोबाइल आई, जो गैजेट्स आ गए जिस तरीके से, फिर लैपटॉप के बाद ये जो पाम टॉप आया, अभी आने वाले समय में आँखों में एक तरीके से आ जाएगा, आँखों के जो ग्लासेस हैं, जो ऑब्स्टिकल हैं हमारे, मतलब एक तरीके से जो चश्मे आ जाएँगे, उसमें एक स्क्रीन चलेगी, उससे आप कनेक्टिविटी हो पाएँगे, दुनिया को देख पाएँगे। तो एक अलग तरीके का ग्लासेस बन रहे हैं जो कि आप लगा करके दुनिया देख सकते हैं, जो आप अभी मोबाइल पर देख पा रहे हैं। तो टेक्नोलॉजी जैसे जैसे ग्रोइंग हो पा रही है उस तरीके से तमाम चीज़ें बदलती चली जा रही हैं। तो कोई एक लिमिटेड चीज़ें नहीं रह गई हैं कि कोई पर्टिकुलर प्रिंट हो या रेडियो हो या जो भी हो। अब हम करते हैं कि क्या है इम्पोर्टेंसेस, क्या है MASS MEDIA के। इम्पोर्टेंसेस आप ऐसे समझ लें कि विदाउट MASS MEDIA, मतलब विदाउट मीडिया ऐसे समझें कि you can not deliver any positive message through the masses. Without media मतलब बिना मीडिया के एक पॉजिटिव आपको मैसेज डिलीवर करना है निश्चित रूप से, जिसको भी, जिस वर्ग को भी, आप उस तरीके से पॉजिटिवनेस आपको नहीं मिल पाएगी। और जो मैसेज आप पहचाना चाह रहे हैं, जो आप संदेश पहुंचाना चाह रहे हैं, वो पता लगा आज का मैसेज सिक्स मंथ बाद पहुंच रहा है। तो निश्चित रूप से जो आज का जो बदलाव आया है कि आप अभी बोलते हैं चीज़ें आधे घंटे बाद आपको मिलती हैं कि आपकी जो बोली हुई चीज़ें थी वायरल हो गई। तो वायरल कैसे हो पा रही है, जो कॉन्सेप्ट आया है मीडिया के, क्योंकि मीडिया जो मोबाइल है, जो यूट्यूब है, जो सोशल मीडिया है, फेसबुक है, तमाम ऐसे साइट्स हैं जो आप देख करके उसमें कर पा रहे हैं। उसमें तमाम कंपनी जो है क्या करती है, जो प्रोडक्ट्स अपने बनाती है, जो सर्विसेज जो प्रोवाइड करती है, जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं, जो पार्टियां है, लाइक अभी हम बात करें भारत की ही बात करें तो दो मुख्य रूप से नेशनल जो हम बात करते हैं कि एनडीए की बात हम करते हैं, एनडीए और कांग्रेस की हम बात करते हैं, तो ये क्या है, दोनों राष्ट्रीय स्तर की जो पार्टियां हैं एक तरीके का अपना एजेंडा सेट करती हैं। एजेंडा सेट करने के बाद उस पर काम करते हैं, काम करने के बाद कैसे क्या डिलीवर करना उस पर बनाती हैं मैनिफेस्टो के हिसाब से। तो उस तरीके का जो इंस्टीट्यूशंस जो अभी इसी तरीके काम इंस्टीट्यूशंस करती हैं, अपने एक ब्रोशर निकालेंगी, पंफलेट निकालेंगी, चीज़ें जो उसकी पॉजिटिवनेस है कि कब निकालना है, क्योंकि जो यूनिवर्सिटी हैं, जो संस्थानें हैं, निश्चित रूप से सबका एक ऑडियंस है, किस तरीके से उनको टारगेट करना, अपने आइडियोलॉजी को कैसे आपको आ, आ, साथ ले जाना, कैसे आपको दिखाना है, ये बहुत ज़रूरी है। आ, क्योंकि जब जब तक आप कलरिंग नहीं करेंगे, जिस तरीके से आप दिखा नहीं पाएंगे, तो एक एजेंडा आपका सेट नहीं होगा, तो उस तरीके का आपको अपॉर्चुनिटी और उस तरीके का आपको बेनिफिट्स नहीं मिल पाएगी। निश्चित रूप से ये मासेस का तभी मासेस को आप तभी डिलीवर कर पाएंगे जब तक मीडिया को आप समझेंगे, मीडिया के टेक्निक को समझेंगे, मीडिया के बदलते स्वरूप को समझेंगे, तभी आप मासेस के साथ आप कनेक्ट हो पाएंगे। अदरवाइज अगर मीडिया के प्लेटफॉर्म को आप नहीं समझ पाते हैं तो मासेस के साथ आपकी कनेक्टिविटी उस तरीके से सकारात्मक नहीं हो पाएगी। अब हम बात करें कि किस तरीके से क्या इसके करेक्टरिस्टिक्स हैं MASS MEDIA के, तो MASS MEDIA है जो vast and large reach to audience. क्या कह रहा है कि MASS MEDIA क्या है कि एक वास्ट है, एक, एक तरीके से गहरा, गहराई अगर हम बात करें कि फैलाव विस्तार की हम जो बात कर रहे हैं, एक बहुत बड़ा विस्तार है ऑडियंस के साथ जोड़ने का।
Audience masses media with variety choices of choose their preferred content. Audience के पास क्या है कि आ, आ, MASS MEDIA जो क्या करती है कि एक वैरायटी देती है चॉइसेस चूज करने के लिए। आपको कुछ भी करो, जो भी आप कंटेंट करना, आपके पास a lot of, you have a lot of varieties, you have a lot of platforms such as you have choose, uh, uh, you'll choose like um, uh, social media like Facebook, uh, Instagram या any other uh, things. उसी तरीके से अगर हम बात करें कि किस तरीके से इन्फ्लुएंस जो ऑडियंस होती है, जो देखती है, जिसका उसके इंटरेस्ट होता है, उस तरीके को उस प्लेटफॉर्म को यूज करती है। या स्पिरिचुअल देखना चाह रही है, स्पिरिचुअल में योग को देखना चाह रही है, मेडिटेशन को देखना चाह रही है, कोई न्यूज़ देखना चाह रहा है, कोई एंटरटेनमेंट देखना चाह रहा है, इस तरीके से मीडिया के थ्रू तमाम प्लेटफॉर्म है जिसके थ्रू वो देख पाता है। जो ब्रिटिश कम्युनिकेशन थ्योरिस्ट है Dennis McQuill and towards sociology of mass communications के, उन्होंने कुछ इस तर, इसी तरीके के फीचर्स को बताया है जो इसमें कि एक जो मीडिया का प्लेटफॉर्म है एक कॉम्प्लेक्स फॉर्मल ऑर्गेनाइजेशन है, जो उसका संरचना है एक कॉम्प्लेक्स है, मतलब बृहद, मतलब एक तरीके से ऐसा नहीं है कि मतलब एक इजली है, एक जो संगठन उसका एक तरीके से एक दूसरे तरीके से वो काम कर रहा है। उसके पास तमाम ऐसे ऑप्शंस हैं, ऑडियंस के पास टुवर्ड्स ऑप्शंस है कि आप उसको ऐसा नहीं कर सकते कि आप उसको सेंट्रिक करके ऐसा कि हम यही आपको देखना पड़ेगा, कुछ इस तरीके की चीज़ें। उसके पास अलाट ऑफ वैरायटीज है, आप उसको कोई बांध के आप नहीं रख सकते। And they public their content open to everywhere, जो भी आप कंटेंट दिखाते हैं वह एवरीवेयर्स उसको कोई भी देख सकता है, उसको कोई प्ले कर पा रहा है। और उसी तरीके का जो हेट्रोजीनियस है ऑडियंस है, मतलब उसके पास ये कह लें कि तमाम ऑप्शंस हैं, मतलब एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी है वो, अपने कंटेंट को लेकर के, अपने फीचर को लेकर के, अपने इंटरेस्ट को लेकर के। तो इस तरीके से हम अगर बात करें कि relationship between media personal personalities audience is mediated non direct, और तो उसमें पर्सनालिटीज को हम ऐसे ऑडियंस के थ्रू जो हम uh, uh, दिखा रहे हैं उसको प्लेटफॉर्म सोशल मीडिया के थ्रू हम नॉन पर्सनल भी करके उसे हम एक एज ए सिमिलर तरीके से उसे दिखा सकते हैं। और जो हमारा ऑडियंस है, जो ऑडियंस है जिसे आप दिखाना चाहते हैं, they are the parts of the culture, वो एक संस्कृति के हिस्सा है जो आप दिखाना चाह रहे हैं, जिस तरीके की संस्कृति अभी डेवलप हो रही है। अभी अभी संस्कृति क्या देखना चाह रही है, अभी का जो सोसाइटी, जो अभी का जो वर्ग है, जो ऑडियंस, जो यूथ है, एक आम जीवन से जुड़ी हुई चीज़ें जो ओटीटी प्लेटफॉर्म लेकर के आया, ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे जो चीज़ें आप वेब सीरीज आई चाहे मूवीज आई, वो देखने के लिए जो स्टोरीज नरेट हो पा रही हैं, जो आप देख पा रहे हैं, वो आम जीवन से जुड़ी हुई हो, जो सत्य पे आधारित हो, उनमें कोई मिर्च मसाला कुछ उस तरीके का आप ऐसे प्ले करके आप नहीं दिखा सकते। उसमें उसका इंटरेस्ट है कि जो जीवन से वो कहीं ना कहीं जीवन के कोरिलेट करे, किसी हिस्से को आपको टच करे, निश्चित रूप से वो फ़िल्म को जो है चाहे जो भी चीज़ें आप हो पा रही हैं वो एक नरेट कर पा रही हैं। इसके पीछे कारण बस एक ही है कि जो संस्कृति से आप कितना जुड़ाव रखते हैं। अगर संस्कृति से जुड़ाव है तो निश्चित रूप से उसका जो पॉजिटिवनेस है, जो पॉजिटिविटी है, वो आगे बढ़ेगी और अच्छा सकारात्मक उसका रिजल्ट देखने को मिलेगा। अगर जो मैंने बात पहले भी की कि MASS MEDIA and MASS COMMUNICATIONS की बात हमने की कि एक चैनल के थ्रू किस तरीके से आप ट्रांजिट करते हैं, किस तरीके से दिखाते हैं, किस तरीके से कम्युनिकेट करते हैं। You have a lot of varieties, you have a lot of platforms, you can not bound or the bind any some any kinds of things, any channels. आपके पास न्यूज इन्फॉर्मेशन के लिए अलग है, एंटरटेनमेंट के लिए कंटेंट अलग है, आपके पास एक वास्ट आपके पास ऑप्शंस है, एक गहराई है, उसमें आप कहीं उसको देख करके आप कर सकते हैं। उसी तरीके से आप म्यूजिक के लिए देखें, एडवर्टीजमेंट के लिए आप देखें, कम्युनिकेशंस जो आप स्थापित करना चाहते हैं कि मास कम्युनिकेशंस कैसे आप डिलीवर करना चाह रहे हैं, किसके थ्रू मैसेज आप डिलीवर करना चाह रहे हैं, तो एक जो फॉर्मेट है न्यूज को न्यूज के माध्यम से आप कैसे दिखाना चाह रहे हैं, इन्फॉर्मेशन को कैसे दिखा रहे हैं, म्यूजिक को आप कैसे दिखा रहे हैं, ये सब तमाम आपके पास स्पेशलाइज्ड एक तरीके से प्रोफेशनल वे में ऑप्शंस है। मैसेज की अगर हम बात करें कि आ, किस तरीके से आप डिलीवर मैसेज को कर रहे हैं, आ, कैसे मैसेज डिलीवर हो रहा है, किसके थ्रू हो रहा है, किसको आप करना चाह रहे हैं, एक जब तक आप सार्थक एक कंटेंट आप डेवलप करके एक मीडिया पे आप अच्छी पकड़ नहीं बनाएँगे तब तक वो होना मुश्किल है। ये बेसिक डिफरेंसेस है MASS MEDIA and MASS COMMUNICATIONS में। अगर हम और बात करें कि मास कम्युनिकेशंस के जो अदर फॉर्म्स हैं, तो the differences between the MASS COMMUNICATIONS other forms of communications is the reach of MASS COMMUNICATIONS over the modes of the communications. जो एक आ, हम बात जो आपसे पहले भी आ, हम स्लाइड में जो भी करते आ रहे हैं कि एक आयाम है मीडिया का, जो मास कम्युनिकेशंस हम कम्युनिकेशन जो स्थापित हम करना चाह रहे हैं उसके लिए एक रीच जो कम्युनिकेशन स्थापित करने के लिए एक प्लेटफॉर्म, एक मोड्स ऑफ कम्युनिकेशंस है। लाइक आप इंटरपर्सनल्स की जैसे हमने आपसे बातचीत की कि आप किसी से टेलीफोनिक कन्वर्सेशन आप कर रहे हैं या पर्सनल कम्युनिकेशन या दोस्तों के साथ आप बातचीत अगर आप कर रहे हैं, सिमिलरली उसका जो एक लिमिटेशंस है, जो उसका सीमितीकरण है, वह बहुत ज़्यादा ह्यूज नहीं हो पाएगा क्योंकि उसमें कहीं मीडिया इन्वॉल्व आप उस तरीके से नहीं हो पा रहा। अगर वही कम्युनिकेशन का जो डिजायर है, जब मैसेज किसी किसी के थ्रू आप टारगेट करके आप रिस्पॉन्स कर रहे हो, किसी मीडिया के प्लेटफॉर्म के थ्रू आप उसे दिखा पा रहे हो, तो उसका निश्चित रूप से एक सकारात्मक और एक अच्छा पहल दिखने को मिलेगा और उससे एक अच्छा आयाम स्थापित हो पाएगा। आ, उसके आ, आ, दूसरे वे में अगर हम बात करें कि आप किस तरीके से कम्युनिकेशंस की कैसे आप राइडिंग करते हो, संचार की कैसे आप उसको देख पा रहे हो, कैसे बारीकियां समझ पा रहे हैं कि आ, कैसे आ, संचार जो है एक बड़े आ, श्रोता के पास या बोलें कि जो आपका ऑडियंस है कैसे उनके पास इन्फ्लुएंस हो, कैसे वो कनेक्टिविटी उसकी हो, कैसे उसकी डिज़ायर जो आप चाह रहा है उसके रिस्पॉन्सेस कैसे आपको मिले, उसके लिए आपको पढ़ना और उसको समझना पड़ेगा कि किस तरीके से हो पा रहा। अदरवाइज निश्चित रूप से वो सकारात्मक परिणाम देखने को नहीं मिलेंगे जैसा कि आप अपेक्षा कर रहे हैं, जैसा कि आप चाह रहे हैं। तो कम्युनिकेशंस के बेहतरी के लिए, कम्युनिकेशंस जो आप संचार को स्थापित करने के लिए मासेस को अगर कोई चाह रहा है कि किस तरीके से how to communicate to masses, तो उसके लिए सबसे पहले first you have go through the media platforms, choose to media platform such as the social media platforms like uh, or others uh, web portals, uh, websites, or uh, you have choose to uh, radio broadcasting, या टेलीविजन्स। आपके पास बहुत सारे आ, आ, मतलब वैकल्पिक व्यवस्थाएं हैं, तो उसके थ्रू आप इस्तेमाल करके एक मीडिया के एक मार्केट को स्टडी करके एक अच्छा संचार को स्थापित करने के लिए इन इन आयामों को आपको डेवलप करना पड़ेगा, तभी जाकर के एक अच्छा संचार आप स्थापित कर पाएंगे। तो विद्यार्थी मित्रों, जो हमारा आज का पहला जो भाग है, इस भाग में हमने आपको बेसिकली हम बोले बारीकियों से अगर हम बातचीत करें तो कम्युनिकेशंस संचार के बारे में आपसे हमने बातचीत की कि मासेस के साथ कैसे कनेक्टिविटी आप करेंगे। मासेस जो हमारा है कनेक्टिविटी उसके लिए उसके लिए जुड़ने के लिए आपको मीडिया प्लेटफॉर्म को किस तरीके से आपको यूज करना है। मीडिया प्लेटफॉर्म को जैसे आप अगर यूज करेंगे एक पॉजिटिव वे में जिसके थ्रू आप करना चाह रहे हैं, जो एक ऑडियंस का आपको स्टडी करना पड़ेगा, तो एक बृहद स्तर पे, बड़े स्तर पे जिस चैनल का चुनाव करेंगे एक मीडिया, तो मासेस ऑफ मीडिया, तो जो कनेक्टिविटी का जो साधन आपका होगा मासेस को एक तरीके से स्थापित करने के लिए, तो कम्युनिकेशन, तभी आप एक अच्छा संचार स्थापित कर पाएंगे। तो इसमें जो हमने आपको दो तीन सवाल यहाँ पे हमने क्वेश्चंस दिए हुए हैं, उसको निश्चित रूप से आप पढ़ेंगे तो सकारात्मकता आपको मिलेगा और उसमें आप जा कर के अपने आप को खुद से चेक करें और पढ़ें कि आप जो आपने पढ़े और जो समझे उसमें कितना आप लिख पा रहे हैं। एक तो और सुझाव विद्यार्थी मित्रों आपसे कि जब आप वीडियो को सुने या पढ़ें तो कम से कम एक राइटिंग स्किल अपने आप अंदर डेवलप करें, क्योंकि एक मीडिया के विद्यार्थी इसलिए भी मैं ये बात आपसे कह रहा हूँ क्योंकि कंटेंट राइटिंग हो या फिर राइटिंग हो, उसका एक बेहतर कम्युनिकेशंस का साधन माना जाता है, एक संचार जो अभिव्यक्ति का साधन माना जाता है। तो आप लिखेंगे तो खुद समझ पाएंगे, लिखें और खुद पढ़ें उसमें जो आपने लिखा है क्या अपने आप को कितना आपने जस्टिफाई किया है, तो आप समझ पाएंगे कि कितना आपकी तैयारी हो पाई और परीक्षा में भी बेशक आपको मदद मिलेगी और फ्यूचर में भी, निकट भविष्य में भी आपको मदद मिलेगी। तो ये फोर्थ यूनिट का जो यूनिट था हमारा मास कम्युनिकेशंस का, इसमें हमने आपसे बात की बेसिकली MASS MEDIA और कम्युनिकेशंस की। इसके दूसरे पार्ट में जो स्कॉलरली या स्कॉलर हैं, स्कॉलरली उन्होंने थियरी दिया है या डिबेट उसमें किया किस तरीके से, जिसे मार्शल मैकलुहान ने बात की global village, media is the message, इस तरीके के जो इनकी थियरी है उस पर हम चर्चा करेंगे दूसरे पार्ट में। तो पहले पार्ट विद्यार्थी मित्र आप पढ़ेंगे और अपने आप को अभ्यास करेंगे। तो आगे के लिए आपको खूब खूब शुभेच्छा और दूसरे पार्ट में आपसे पुनः मिलेंगे। धन्यवाद।
स्वाध्यायः परमं तपः।